कि बहुत हां तक जहर होता है हमारा निवेदन यह है कि इसको कोई पकाड़ने की कोशिश ना करें जब तक कि इसके बारे में पूरा प्रसिक्षान ना हो इंचानकारी ना हो और यह आम तोर पे घरों में जैसे चले रहे हैं और इच्षित के लियां हो गई हैं मेढख हो गए खास करके परसाथ किसी जन्में यह अपना भोजन करने के लिए और यह जो है अपना पेड़ भर निकली आता है और निवेदन यह है कि इसको मारे ना क्योंकि प्रत्रती का संतुलन बनाने के लिए बहुत ही आवश्यक और उप्योगी होते हैं आपने कहां से प्रसिच्छन सिखाई हैं हमारा प्रसिच्छन यह लगभग आज से सोला से सत्रे वर्स पहले आराम हुआ था और इसको हमने जो है एक हमारे गुरु हैं जो की अब इस दुनिया में नहीं है इलाहावात के रहने वाले थे उन्होंने इसको पकड़ने का तरीका भी बताया था और इसके बारे में यह ने को हुआ है कि फार की बताओ इसको बताते हैं ने क्ली देरी होती जिसके वजह सकते थे और हमारा सबसें हिए रोख है कि इन जीवों को मारे ना एक्सपर्ट को बुलाएं और इनको सुरक्षी करें और वन में छोड़ें ताकि इनका भी जीवन बचे और हम लोग का भी जीवन सेव रहें